जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज हम जो गाड़ी के रिव्यू करने वाले हैं उस गाड़ी के पीछे मैं खड़ा हूँ और वो 18 दिसंबर 1999 में फर्स्ट लॉन्च किया गया था इंडियन मार्केट में मारुति के द्वारा। ये गाड़ी है वैगन आर. आज हम जिस गाड़ी के सामने खड़े हुए हैं वो है थर्ड जनरेशन वैगन आर, जो कि थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2019 तक 2.4 मिलियन गाड़ी इंडियन मार्केट में बेच चुका है और ये गाड़ी ग्लोबल एनकैप रेटिंग में टू स्टार भी हासिल कर चुका है। तो ये गाड़ी माजदा के द्वारा भी एज ए एजेड वैगन के नाम से 1994 से 2012 तक बेचा गया और 2012 से एज ए फ्लेयर इसे बेचा जा सक बेच बेच रहे हैं माजदा के द्वारा। आज हम जो गाड़ी के सामने खड़े हैं वो है V X I one litre Wagon R का जो फ्रंट लुक है वो कुछ इस तरह से, जो हेडलैम्प है वो हेलोजन हेडलैम्प और जो फॉग लैम्प है यहाँ पर ऑप्शनल है वी एक्स आई में, और जो इंडिकेटर है वो भी हेलोजन इंडिकेटर दिया गया है। फ्रंट पे आपका एस लोगो जो सुजुकी को आइडेंटिफाई करते हैं वो क्रोम फिनिशिंग के साथ दिया गया है और फ्रंट एंड लेफ्ट फेंडर में इंडिकेटर दिया गया है। इसका जो व्हील साइज है वो है रिम साइज 14 और जो टायर का सेक्शन है वो है 165 बाई 70, 165 बाई 70 का टायर सेक्शन है। जो ओ आर वी एम है वहाँ पर इंडिकेटर अवेलेबल नहीं है, लेकिन इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्टेबल ओ आर वी एम है। जो डोर हैंडल है वो बॉडी कलर है और यहाँ पर जो व्हील है वो स्टील व्हील, यहाँ पर कोई एलो व्हील का ऑप्शंस यहाँ पर नहीं है। ये गाड़ी दो इंजन ऑप्शंस में अवेलेबल है, वन लीटर एंड 1.2 लीटर। जो वन लीटर है वो थ्री सिलेंडर एंड जो 1.2 लीटर है वो फोर सिलेंडर। चलिए गाड़ी का डायमेंशन के बारे में बात करते हैं। आप सभी को पता ही है गाड़ी का डायमेंशन हम लोग <clears throat> हर एक वीडियो में फीट में मेजर करते हैं। तो चलिए इस गाड़ी का भी डायमेंशन मेजर करते हैं, जिसका लेंथ है three six five five M M जो कि 11.98 फीट है। वाइड है 1620 एम एम जो कि 5.31 फीट है। हाइट है 1675 एम एम जो कि 5.49 feet. Wheel base 2435 mm जो कि 7.98 फीट एंड कर्ब वेट है गाड़ी का 820 केजी। गाड़ी का अगर रियर एंड देखा जाए तो यहाँ पर रियर एंड में आपका नीचे दो सेंसर दिया गया है, रिवर्स पार्किंग सेंसर, और वैगनर का जो बेजिंग है वो क्रोम फिनिशिंग के साथ दिया गया है। रियर में कोई एंटेना नहीं है, एंटेना जो दिया गया है और फ्रंट में दिया गया है, और रूफ रेल में यहाँ पर अवेलेबल नहीं है। जो वाइपर है वो मैनुअल वाइपर है, वो ऑटो सेंसिंग वाइपर यहाँ पर नहीं है और एकदम बेसिक सा फीचर्स यहाँ पर दिया गया है। और फ्रंट में आप आपका छोटा सा एक एंटेना यहाँ पर अवेलेबल किया है और रूफ रेल भी इस गाड़ी में अवेलेबल नहीं है। तो गाड़ी का अगर इंटीरियर का बात किया जाए तो इंटीरियर दो कलर ऑप्शंस में अवेलेबल है। हालांकि dashboard and front seat and rear seat beige and black colour में, और जो door plates and door handles है वो हार्ड प्लास्टिक ब्लैक कलर में दिया गया है। जो फ्रंट डोर है वहाँ पर आपका एक बोतल होल्डर और कुछ पॉकेट दिया गया है, और उसी के साथ चारों पावर विंडो, लॉक अनलॉक का बटन और जो ओ आर वी एम है उसे कंट्रोल करने के लिए स्विच यहाँ पर दिया गया है। और जो डोर हैंडल है लॉक अनलॉक का ब्लैक में है और डोर लॉक एंड ओपन का स्विच वो क्रोम फिनिश में दिया गया है। जो ड्राइवर सीट है उसमें हाइट एडजस्टेबल का ऑप्शन अवेलेबल नहीं है, लेकिन यहाँ पर फोर वे एडजस्टेबल है, इसका मतलब है इंक्लाइंड एंड आगे पीछे। गाड़ी का जो डैशबोर्ड है वो बीच एंड ब्लैक कलर में यहाँ पर अवेलेबल है, जो कि काफ़ी खूबसूरत लगता है। और जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो बहुत ही बेसिक सा दिया गया है। यहाँ पर सिर्फ ऑटोमीटर है, यहाँ पर टेकोमीटर नहीं है, लेकिन यहाँ पर आपका फ्यूल एवरेज और आपका ट्रिप ए ट्रिप बी और टेम्परेचर कितना है, यहाँ पर बेसिक सा जो इन्फॉर्मेशन है चाहिए चलाने के लिए गाड़ी वहाँ पर है। और जो स्टीयरिंग है वो टिल्टेबल है, टेलीस्कोपिक नहीं है, सिर्फ टिल्टेबल स्टीयरिंग यहाँ पर दिया गया है। और इसी के साथ जो म्यूजिक सिस्टम है और सिंगल दिन म्यूजिक सिस्टम यहाँ पर अवेलेबल किया, किया गया है। उसी के साथ ऑक्सिलरी एंड आपका पेन ड्राइव का सिस्टम यहाँ पर इस म्यूजिक सिस्टम में अवेलेबल है। जो एयर वेंट है driver and co driver side में, राइट एंड लेफ्ट साइड में आपका सर्कुलर डिज़ाइन में दिया गया है। और उसी के साथ एयर वेंट के नीचे आपका ट्रैक्शन कंट्रोल और हेडलैम्प लेवलिंग का स्विच बटन यहाँ पर दिया गया है। यहाँ पर जो एसी है वो ऑटो एसी नहीं है, मैनुअल एसी है। और जो गियर बॉक्स है वो फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन का यहाँ पर गियर बॉक्स है। हालांकि इसमें वी एक्स आई में आपका ए जी एस जो ऑटो गियर शिफ्ट है उस इंजन का भी ऑप्शंस यहाँ पर अवेलेबल किया गया है। और ठीक एसी के नीचे यहाँ पर ट्वेल्व वोल्ट का पावर आउटलेट है, जिससे आप मोबाइल चार्ज या फिर कुछ कनेक्ट आप कर सकते हो। और थोड़ा बहुत यहाँ पर स्पेस दिया गया है।
और गियर के ठीक पीछे नीचे यहाँ पर थोड़ा बहुत स्पेस दिया गया है, आप कुछ सामान यहाँ पर रख सकते हो, कॉइन होल्डर या फिर चाबी वगैरह आप रख सकते हो। और जो हैंड ब्रेक है वो बहुत ही बेसिक सा यहाँ पर दिया गया है। Driver and co driver seat में कोई हैंड रेस्ट वगैरह नहीं है, लेकिन यहाँ पर जो कलर कॉम्बिनेशन दिया गया बहुत ही खूबसूरत लगता है इस गाड़ी में और बहुत ही स्पेसियस गाड़ी यहाँ पर है। जैसे कि वैगन का मतलब ही है चार पहिए वाला गाड़ी जहाँ पर स्पेस है, और आर से डिफाइन करते हैं रिवोल्यूशन एंड रिलैक्सेशन, इसी के आधार से वैगनर को नाम दिया गया है। जो सन विजर है को ड्राइवर सेट में वैनिटी मिरर अवेलेबल है, लेकिन ड्राइवर सेट में यहाँ पर वैनिटी मिरर अवेलेबल नहीं है। जो रीडिंग लैंप है वो हेलोजन है और जो I R V M है वो भी मैनुअल एडजस्टेबल है। यहाँ पर आप देख सकते हो डैशबोर्ड का व्यू। यहाँ पर ड्राइवर साइड में आपका एयर बैग दिया गया है, S R S air bag safety के लिहाज से। और यहाँ पर चाइल्ड के लिए आपका चाइल्ड लॉक है रियर डोर में, और सेंट्रल लॉक में यहाँ पर दिया गया है। लॉक एंड अनलॉक बटन चाबी में जो गाड़ी का की बटन की है उसमें अवेलेबल किया गया है। चलिए गाड़ी का डायमेंशन हो गया। अभी fuel tank and boot space का बात करते हैं। गाड़ी का फ्यूल टैंक है 32 लीटर एंड गाड़ी का बूट स्पेस है 341 लीटर और जो गाड़ी का ग्राउंड क्लियरेंस है वो है 165 मिलीमीटर। वैगनर में जो जो कलर अवेलेबल है वो कलर कुछ इस तरह से है, solid white, silky silver, gallant red, poolside blue, magma grey and nutmeg brown. यहाँ पर जो कलर आप देख रहे हो वो पुल साइड ब्लू है। और एक बात कहना चाहते हैं यहाँ पर, जैसे कि जो driver and co driver seat है, यहाँ पर आपका जो हेडरेस्ट है वो एडजस्टेबल नहीं है और फिक्स्ड हेडरेस्ट है। एंड रियर सीट में भी जो हेडरेस्ट है वो एडजस्टेबल नहीं है और फिक्स्ड हेडरेस्ट यहाँ पर दिया गया है। जो म्यूजिक सिस्टम यहाँ पर है वो सिंगल रीड म्यूजिक सिस्टम है, उसके साथ दो स्पीकर फ्रंट डोर में अवेलेबल किया गया है, लेकिन रियर डोर में आपका स्पीकर का ऑप्शन रखा हुआ है जो कि आपको आफ्टर मार्केट से आपको लगाना होगा। जो रियर सीट है वहाँ पर कोई आर्मरेस्ट वगैरह नहीं है और सिक्सटी फोर्टी स्पीड भी नहीं है। उसे आप फोल्ड कर सकते हो, हंड्रेड परसेंट उसे फोल्ड कर सकते हो। और उसी के साथ उसी के साथ रियर में रियर पार्सल सेल्फ भी वहाँ पर अटैच किया गया है। आप यहाँ पर रियर पार्सल सेल्फ यहाँ पर आप देख सकते हो। और जो स्पेयर व्हील है वो भी full size steel spare wheel दिया गया है, कोई व्हील कवर वगैरह नहीं है इसमें। लेकिन आप अंदर से जब देखते हो गाड़ी को बहुत ही स्पेशियस फील होता है गाड़ी में। और जो 341 लीटर का बूट स्पेस है वो सफिशिएंट है एक छोटा फैमिली के लिए, मिड साइज फैमिली फैमिली के लिए सफिशिएंट यहाँ पर स्पेस दिया गया है।
गाड़ी का जो प्राइस है वो एल एक्स आई जो बेस वेरिएंट है उसका प्राइस स्टार्ट होता है five lakh forty seven thousand four hundred forty eight. उसके ऊपर वाला मॉडल जो कि हम लोग रिव्यू कर रहे हैं, आप लोग देख रहे हो, वो है V X I one litre five lakh ninety thousand nine hundred forty eight. और इसके ऊपर वाला जो टॉप मॉडल है V X I A G S जो कि ऑटो गियर शिफ्ट के नाम से जाना जाता है, वो है six lakh forty thousand nine hundred forty eight. और गाड़ी का जो इंजन यहाँ पर अवेलेबल किया गया है ये है 998 CC three cylinder inline engine with four valves per cylinder with double overhead camshaft. Engine type है के टेन सी और ये बी सिक्स इंजन है। इसमें जो मैक्सिमम हॉर्स पावर जनरेट होता है वो है 66 horse power at the rate 5500 RPM and जो टॉर्क है वो है 89 N M at the rate of 3500 RPM. इस गाड़ी में आपको 1.2 लीटर फोर सिलेंडर के भी इंजन ऑप्शंस अवेलेबल है, जो जो कि हम लोग नेक्स्ट एपिसोड में इसको रिव्यू करेंगे। गाड़ी का आप इंजन देख सकते हो, यहाँ पर बैटरी एंड ईसीयू है और लेफ्ट हैंड साइड में आपका वाइपर और बीच में आपका इंजन दिया गया है। और इंजन इंसुलेशन के लिए यहाँ पर कोई भी इंसुलेशन यहाँ पर अवेलेबल नहीं है। आप देख सकते हो यहाँ पर कोई इंसुलेशन अवेलेबल नहीं है। तो आप लोगों को अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिए और मेरा सपोर्ट कीजिए ताकि और बेहतर वीडियो आप लोगों को दे सकूँ। और अगर कुछ जानना है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। तो आज का वीडियो इतना ही। तो होप आशा करते हैं आप लोग स्वस्थ हैं, खुश हैं और मैं भी खूब बहुत स्वस्थ हूँ और स्वस्थ रहने के लिए कोशिश कीजिए। जय हिंद। और H P at the rate R P M moto में आखिर तक बने रहने के लिए धन्यवाद।